Hello students, I am your EVS teacher Khushbu. Hope you all are fine. So today we will start our new chapter body parts. हम इसमें पढ़ेंगे अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में। So let's start our chapter. Chapter 2 body parts. I will learn about my body parts. हम इसमें अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। We all grow up. हम कैसे बड़े होते हैं। सेंस ऑर्गन्स, किन ऑर्गन्स की हेल्प से हम फील कर पाते हैं या टच कर पाते हैं, वो सेंस ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे। So let's start from body parts. हम स्टार्ट करते हैं my body part से। Our body has different parts. Some parts of my body are shown below. ये आपको डिफरेंट बॉडी पार्ट्स दिख रहे हैं इमेज में, उनके बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट हेयर, बाल, आईज होती हैं, माउथ जिसकी हेल्प से हम बोलते हैं, चेस्ट, स्टमक पेट को कहते हैं, फिंगर्स, नी, ईयर्स जिसकी हेल्प से हम सुन पाते हैं, कान, नोज नाक को कहते हैं, आर्म्स, हैंड्स, हैंड्स होते हैं बच्चों, थाई, लेग पैर को कहते हैं। नेक्स्ट है, ये इमेज में आपको दिख रहा है बच्चा क्या शो कर रहा है, अपनी एल्बो। नेक्स्ट इमेज में बच्चा क्या दिखा रहा है, अपनी एंकल, स्टमक। इस इमेज में बच्चा क्या शो कर रहा है, अपनी नेक मतलब गर्दन। इस इमेज में बच्चा अपने लेग्स दिखा रहा है। इसमें शोल्डर्स मतलब कि कंधे, जिसके ऊपर हम अपना बैग को हैंग करते हैं, तो किस पे करते हैं हम, शोल्डर्स पे। ये क्या है हमारे फुट। हमने ये पढ़ा अपने बॉडी पार्ट्स के बारे में। नेक्स्ट हम देखते हैं अब हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स की हेल्प से हम डिफरेंट क्या-क्या एक्टिविटीज करते हैं, क्या-क्या काम करते हैं, वो पढ़ेंगे। Each part of our body helps us to perform different activities. हर एक body part different different activities करने में हमारी हेल्प करता है। जैसे हम पढ़ते हैं पहले हैंड्स के लिए। We can with our hands, हम अपने हैंड से क्या कर सकते हैं। जैसे आपको इमेज में दिख रही है गर्ल क्या कर रही है, राइट। सेकंड इमेज में बच्ची क्या कर रही है, क्लैप। थर्ड में पुश, बच्चा क्या कर रहा है, चेयर को पुश कर रहा है ना, तो किसकी हेल्प से कर रहा है, हैंड्स की हेल्प से। कैच, ये बच्चा बॉल कैच कर रहा है, किसकी हेल्प से कर रहा है, अपने हैंड्स की हेल्प से। अब हम पढ़ते हैं हम अपने लेग्स की हेल्प से क्या-क्या कर सकते हैं। We can with our legs. First ये गर्ल क्या कर रही है, वॉक। वॉक मतलब चल रही है, किसकी हेल्प से, लेग्स की हेल्प से।
रन। रन मतलब ये बॉय भाग रहा है, किसकी हेल्प से? लेग्स की हेल्प से। सिट एंड then kick. ये बच्चा किक कर रहा है बॉल को, किसकी हेल्प से? लेग्स की हेल्प से। We do many other works with our hands and legs. हम ऐसे ही बहुत सारे काम करते हैं अपनी हैंड्स और लेग्स की मदद से। अब हम पढ़ते हैं सेंस ऑर्गन्स के बारे में। Eyes, ears, nose, tongue and skin are called sense organs. हमारी फाइव सेंस ऑर्गन्स होती हैं, eyes, ears, nose, tongue, skin. ये क्या होती है? हमारी फाइव सेंस ऑर्गन्स होती हैं, जिसकी हेल्प से हम डिफरेंट एक्टिविटीज को क्या कर पाते हैं, फील कर पाते हैं, जिसे हम पढ़ते हैं आगे। They help us to know the world around us. इसकी हेल्प से हम सेंस ऑर्गन्स की हेल्प से क्या कर पाते हैं, वर्ल्ड को नो कर पाते हैं, मतलब जान पाते हैं। अब जैसे क्या है हमारा first, we see with our eyes. They also help us to read and watch. आपको ये आईज की इमेज दिख रही है, इसकी हेल्प से आपको नेक्स्ट डायग्राम में दिख रहा है बच्चा क्या कर रहा है, टीवी देख रहा है। तो हम आईज की हेल्प से क्या कर पाते हैं, रीड मतलब देख पाते हैं, वॉच मतलब जैसे क्या कर रहा है, वॉचिंग टेलीविजन। तो ऐसे हम आईज की हेल्प से क्या कर पाते हैं, रीड एंड वॉच। नेक्स्ट है हमारा ears. We hear with our ears. आप ईयर्स की हेल्प से क्या कर पाते हो, हियर. हियर मतलब सुन पाते हो। जैसे इमेज में बच्चा क्या कर रहा है, म्यूजिक हियर कर रहा है, मतलब सुन रहा है। नेक्स्ट है nose. We smell with our nose. हम अपनी नोज से क्या कर पाते हैं, स्मेल। आपको इमेज में दिख रहा है गर्ल क्या कर रही है, स्मेल कर रही है फ्लावर को। We taste food with our tongue. It also help us to speak. हमारी टंग किसमें हेल्प करती है, स्पीक मतलब बोलने में मदद करती है और टेस्ट करने में। जैसे आपको इमेज में दिख रहा है आइसक्रीम लड़की टेस्ट कर रही है, किसकी हेल्प से कर रही है, ये टंग की हेल्प से। We feel with our skin. It help us to sense hot, cold, soft and hard. आप अपनी स्किन की हेल्प से क्या कर पाते हो, फील कर पाते हो। फील मतलब महसूस। आपको हॉट मतलब कोई चीज़ गर्म लगती है तो आप फील करते हो उसे किसकी हेल्प से, स्किन की हेल्प से। कोल्ड मतलब ठंडी चीज़, सॉफ्ट मतलब मुलायम होती है, आप छू के बताते हो कि ये चीज़ क्या है, सॉफ्ट है या हार्ड है, तो किसकी हेल्प से कर पाते हो, ये स्किन की हेल्प से। अब हम पढ़ते हैं we all grow up. First है हमारा बेबी। आप पहले छोटे बच्चे होते हो, फिर किड होते हो, नेक्स्ट टीनेजर जब हम स्कूल जाते हैं, फिर man and last old man. तो ये क्या है, हमारी स्टेजेस होती है, हम कैसे बड़े होते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं ट्री। जैसे ट्री पहले क्या होता है, सीड होता है, सीड मतलब बीज होता है, फिर वो बेबी प्लांट बनता है, छोटा प्लांट बनता है, फिर वो ट्री बन जाता है। तो हम वो पढ़ते हैं सीडलिंग, पहले वो सीड था, फिर बेबी प्लांट बना, फिर ट्री बना। ऐसे ही एनिमल्स ग्रो करते हैं। जैसे आपको एग्जांपल दिख रहा है डॉग का, पहले वो क्या था, पप्पी, फिर वो क्या बना, डॉग।
अब हम ये क्वेश्चन पढ़ते हैं। Paste a photograph of yours when you were one year old. Compare it with your recent photograph. Do you look same? आपको ये जगह दिख रही है, इसमें क्या करना है, पेस्ट your photograph here. आपको यहाँ पे अपनी फोटोग्राफ पेस्ट करनी है जब आप वन ईयर के थे। फिर आपको कंपेयर करना है अब आप कैसे लगते हो और वन ईयर के थे जब कैसे लगते हो, तो डिफरेंट है ना, क्योंकि आप ग्रो कर चुके हो अब। तो ये हमने पढ़ा पूरा चैप्टर। अब हम करते हैं quick review of this chapter. First we perform many activities with the help of our body parts. हम बहुत सारी एक्टिविटीज को परफॉर्म करते हैं अपनी बॉडी पार्ट्स की हेल्प से। जैसे हमने पढ़ा प्लेइंग, राइटिंग, रीडिंग। प्लेइंग मतलब खेलना, लिखना, पढ़ना, वो हम किसकी हेल्प से कर पाते हैं? डिफरेंट बॉडी पार्ट्स की हेल्प से। Next is sense organs. Help us to know the world around us. Sense organ की हेल्प से हम क्या कर पाते हैं? अपने वर्ल्ड को नो कर पाते हैं, मतलब जान पाते हैं। All living things grow up. सारी लिविंग थिंग्स क्या करती हैं? धीरे धीरे ग्रो करती हैं, चाहे ह्यूमन बींग्स मतलब हम हुए, प्लांट्स हुए या एनिमल्स हुए। तो अब यहाँ पे हमारा चैप्टर फिनिश होता है। अब हम करते हैं टेस्ट योर नॉलेज। हमने क्या सीखा इस चैप्टर से। फर्स्ट एक्सरसाइज है darken the correct option in the OMR sheet. आपको ये ओएमआर शीट दिख रही है, इसमें से आपको करेक्ट ऑप्शन करना है। तो हमारा फर्स्ट है we have dash to see. आपके पास टू आईज होती हैं देखने के लिए, तो हमारा फर्स्ट का है D option is correct, two eyes. Second we have dash to taste. आपके पास टंग होती है टेस्ट के लिए, और आप क्या कितनी टंग है आपके पास? वन टंग। तो second B option is correct. फिर थर्ड है हमारा we have dash to leg की हेल्प से क्या कर पाते हैं हम? वॉक कर पाते हैं। तो हमारा थर्ड का ऑप्शन है ए, वॉक। अब हम आते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज पे। ये क्या है हमारी? Filling the blanks with the help of the clue box. आपको ये क्लू बॉक्स दिख रहा है, इसकी हेल्प से आपको अपनी फिलअप्स करना है। तो आपका फर्स्ट स्टेटमेंट है डैश विद माय आईज। आप आईज की हेल्प से क्या कर पाते हो? रीड। रीड मतलब पढ़ पाते हो। तो फर्स्ट फिल करिए read, R E A D, read. Second है आपका I dash with my ears. Ears की हेल्प से आप क्या कर पाते हो? Here. सेकेंड फिल करिए hear, H E A R, hear. Third है I dash with my nose. आप नोज की हेल्प से क्या कर पाते हो? स्मेल। तो थर्ड फिल करिए smell, S M E double L. अब हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज है मैच दी फॉलोइंग। आपको ये कॉलम ए दिख रहा है और कॉलम बी दिख रहा है। आपको कॉलम ए को कॉलम बी से मैच करना है। फर्स्ट है आपका कैच। कैच किसकी किसकी हेल्प से कर पाते हो?
Yes, hands. First को मैच करिए बी से। सेकंड किक, आप किक किसकी हेल्प से कर पाते हो? लेग्स। सेकंड को मैच करिए सी से। थर्ड टेस्ट, टेस्ट किसकी हेल्प से कर पाते हो? टंग। तो थर्ड को मैच करिए ए से। तो इसी तरह आपने अपनी मैच दी फॉलोइंग कंप्लीट कर ली है। अब आप बाकी की एक्सरसाइज खुद करिएगा। आई होप आपको चैप्टर समझ में आया होगा। अब हम आपसे मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Okay, so till then have a nice day, good bye, thank you.